Student of class 6, today I start your first lesson of GK book, A Tortoise Superstar. बच्चों, इस लेसन में यह बताया गया है कि एक टापू होता है आइलैंड, जहाँ पर एक कछुआ होता है जो पृथ्वी का सबसे बड़ा कछुआ है। वह मनुष्य के साथ जीवन व्यतीत करने के बाद में विलुप्त हो जाने वाला पहला क्रिएचर है। इसमें लेखक के द्वारा यह बताया गया है कि एक बार इस टोर्टोइज को किसी बायोलॉजिकल पार्क में रखा जाता है, उसके साथ एक फीमेल टोर्टोइज को भी रखा जाता है। सोलह वर्ष के बाद वो फीमेल जो कछुआ है वह कुछ अंडे को देती है, लेकिन उसमें से कोई ऑफ स्प्रिंग नहीं निकल पाता है, अर्थात उसका कोई संतान नहीं होता है। और ठीक इसी प्रकार चार वर्ष के बाद यह देखा जाता है कि वह कछुआ चौबीस जून 2012 को मर जाता है और मनुष्य के साथ विलुप्त हो जाने वाला इस पृथ्वी का वह पहला सुपरस्टार हीरो बन जाता है। तो फर्स्ट लेसन में बच्चों यही बात बताई गई है। फिर दूसरा टॉपिक इसमें कहता है नेटिव एनिमल। इसमें बच्चों एक बात याद कर लेंगे, द ओरिजिन ऑफ स्पीशीज, जो डार्विन चार्ल्स का, चार्ल्स डार्विन का लिखा हुआ यह ओरिजिन ऑफ स्पीशीज बहुत ही विश्वविख्यात पुस्तक है जो अठारह सौ उनसठ ईस्वी में लिखा गया था। In this book on the origin of species, Charles Darwin put forward the theory of evolution based on natural selection. According to this theory, all organisms develop features that help them survive in their specific surrounding. तो बच्चों इसमें यह बताया जा रहा है कि कोई भी जीव जिस परिवेश में रहता है उस परिवेश में रहने के लायक अपने आप को अडॉप्ट करता है, ढाल लेता है, अपने आप को बना लेता है उस परिवेश में रहने के लायक। इसी सिद्धांत पर यह किताब लिखा हुआ है। इसमें बताया गया है कि कौन सा जीव किस क्षेत्र में रहता है और अपने आप को कैसे अडॉप्ट करता है। तो इसका मैचिंग कर कर आप लाइएगा। नेक्स्ट रोज हम लोग इसके बारे में जब विद्यालय खुलेंगे तो बताएंगे। जैसे इसमें का पहला है कोला, Giant panda, lemur, polar bear, jackal, musk deer, sangai, emperor penguin, fishing cat. इन सारे जीवों का उद्गम स्थान कहाँ है, अर्थात यह पृथ्वी के किस क्षेत्र में पाए जाते हैं। स्थान के नाम आपके इसके नीचे दिए गए हैं। बच्चों आपको इसको मैचिंग कर कर लिखना होगा। तो धन्यवाद बच्चों। नेक्स्ट रोज हम लोग दूसरे टॉपिक को पढ़ेंगे, तब तक इसको आप लोग पढ़ करके इसको लिख कर तैयार कर कर रखेंगे। धन्यवाद।